श्री शिवाय नमस्तुभ्यम भक्तजनों, मैं हूं Shiv Bhakt Priti और लेके आई हूं आज का नया वीडियो। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ें, कमेंट में लिख दीजिए हर हर महादेव। हाँ तो भक्तों, हमें पता है कि 26 मई को acala ekadashi है। यह संयोग बहुत वर्षों के बाद बन रहा है, तो यह एक अच्छा संयोग है। इस दिन अगर आप बहुत दुखी हैं, आपका कोई भी समस्या है, चाहे वो नौकरी हो, व्यापार हो, पुत्र प्राप्ति की कामना हो, तो यह उपाय अवश्य करें। तीन उपाय मैं बता रही हूँ, तीनों में से कोई भी एक उपाय आप करें, आपकी कामना अवश्य ही भोलेनाथ सुनेंगे और उसे पूरी करेंगे। पर कोई भी कामना करने से पहले, कोई भी उपाय करने से पहले मन में सच्ची भक्ति और श्रद्धा होना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए चलते हैं उपाय की तरफ। हमारा पहला उपाय है, महादेव की मंदिर में जाके हमें बस एक बात तीन बार बोल देनी है। तो वो क्या है, उससे पहले की वीडियो में आगे बढ़े, प्लीज़ भक्तों एक लाइक अवश्य कर दें। और चलिए चलते हैं उपाय की तरफ। आपको क्या करना है, महादेव के मंदिर में चले जाना है सुबह नहा धो करके एकादशी वाले दिन, और जा कर के वहाँ जैसे भी आप जल चढ़ाते हैं, दही चढ़ाते हैं, घी चढ़ाते हैं या पंचामृत चढ़ाते हैं, फूल पत्र चढ़ाते हैं, पूजा वैसे ही कर लेनी है। इसके बाद वहीं खड़ा होकर आपको क्या कहना है, स्वधा स्वधा स्वधा, आपको तीन बार बोलना है, स्वधा स्वधा स्वधा। इसके बाद आपको अपनी जो भी मनोकामना है वहीं खड़े होकर के आपको अपनी मनोकामना बोल देनी है, चाहे जिससे भी रिलेटेड हो, आपकी तरक्की नहीं मिल रही हो, आपको कोई दोष हो, आपकी पुत्र प्राप्ति की कामना हो, नौकरी की कामना हो, इंटरव्यू में फेल हो जाते हो, घर व्यापार अच्छा नहीं चल रहा हो, लड़ाई झगड़े हो रहे हो, कुछ भी हो, आप भोलेनाथ को वहाँ खड़े होकर के बस स्वधा स्वधा बोल के अपनी मनोकामना बोल दे और अपने घर चले आएँ। अब एकादशी का दूसरा उपाय क्या है, उसको बताने से पहले भक्तजनों प्लीज़ एक कमेंट में हर हर महादेव लिख दें। तो आज का जो दूसरा उपाय है वो है नौकरी के लिए। अगर आप नौकरी पाने के लिए बहुत परेशान हैं, वैसे तो सबके घर में कोई भी काम हो नौकरी पाने के लिए अधिकतर लोग परेशान हैं, तो अगर ये आप नौकरी से परेशान हैं कि मुझे नौकरी मिल जाए, तो आपको क्या करना है, तुलसी की पत्ती का यह आसान उपाय है। आपको ग्यारह तुलसी के पत्ते चाहिए, चाहे वो रामा तुलसी हो, चाहे श्यामा तुलसी हो, कुछ भी हो, आप उसे ग्यारह पत्ते ले लें। अब एक लोटे में गंगा जल ले लें, गंगा जल नहीं है तो थोड़ा सा जल लेके उसमें दो चार बूंद गंगा जल डाल लें। अब उसमें क्या करना है, ग्यारह पत्तों को उसमें लोटे में डाल देना है। अब यह उपाय आपको शिव मंदिर में नहीं करना है, इसके लिए आपको नारायण मंदिर, राम मंदिर या कृष्णा मंदिर जो भी हो, जो राम का स्वरूप हो, नारायण के स्वरूप हो, वहाँ चले जाना। वहाँ जा कर के क्या करना है, उनके ऊपर चढ़ाना नहीं है, इसे ढक करके उनके चरणों में रख दे। थोड़ी देर वहीं बैठ करके ध्यान करें, पूजा करें और अपने जो नौकरी से जुड़ी हुई कामना है उसे वहाँ पर भगवान से बोल दे। और इसके बाद क्या करना, उपाय ख़त्म नहीं हुआ, उस लोटे को वहाँ से पूजन अर्चन करने के बाद उठा ले आना है। और इसके बाद जो पेड़ हरा भरा हो उस पेड़ के नीचे उस जल को तुलसी के पत्ते के सहित डाल देना है और अपनी मनोकामना कहकर अपने घर चले आना है। अब आज का तीसरा और आखिरी उपाय मैं बताती हूँ। इससे पहले प्लीज़ अगर जिन्होंने लाइक नहीं किया एक लाइक कर दें और ज़रूरतमंदों को शेयर कर दें। तो चलिए चलते हैं तीसरे उपाय की तरफ। अगर आपको लगता है कि आप बहुत दुखी हैं, ज़िंदगी से तंग आ गए हैं, तो आप ये उपाय अवश्य करें। भोलेनाथ पे विश्वास करके आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। तो क्या है वह उपाय? आपको लाल चंदन का उपाय करना, चुटकी भर लाल चंदन का उपाय है। इसके लिए आप चाहे तो मार्केट से पाउडर फॉर्म में लाल चंदन ले आए या फिर लकड़ी वाला लाल चंदन है तो उसे पत्थर पर अच्छे तरीके से घेर लें, घिस लें। इसके बाद आपको क्या करना, एक बेलपत्र चाहिए। जी हाँ, मात्र एक बेलपत्र। और तीनों बेलपत्र की जो पत्तियाँ होती हैं उन पर जो पिसा हुआ लाल चंदन है या फिर आपने घोल बनाया है पाउडर वाले से, उससे तीनों पत्तियों पर एक एक बिंदी लगा देना है, ठीक है। इसके बाद किसी भी बेल पेड़ के नीचे चले जाएं और उस बेलपत्री को वहां चढ़ा दें और अपना पूजा पाठ करें और थोड़ी देर ध्यान लगाएं। इसके बाद उस बेलपत्री को उठा लें और भोलेनाथ महादेव के मंदिर चले जाएं। और क्या बोलना है आपको, अवघोरेश्वर महादेव। क्या बोलना है? अवघोरेश्वर महादेव का नाम लेकर शिवलिंग पर इस बेलपत्र को चढ़ाना है और अपनी कामना को कह देनी है। और एक लोटा लेके क्या कर सकते हैं आप, और एक लोटा लेकर के आपको चंदन उसमें डाल देना, चुटकी भर चंदन। और क्या करना, अवघोरेश्वर महादेव का नाम लेते हुए लाल चंदन वाले जो पानी है शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है और अपनी मनोकामना कह देनी है। आपको अपने दुखों से मुक्ति अवश्य ही मिलेगी। इसके बाद थोड़ा सा स्वच्छ जल लेकर के भोलेनाथ को समर्पित करके साफ कर दें वहाँ और हाथ जोड़कर विनती निवेदन करके पूजन अर्चन करके आप अपने घर चले आएँ। आपका जो दुख है भोलेनाथ अवश्य ही दूर करेंगे। हाँ तो भक्तजनों, एकादशी का यह उपाय मैंने एक साथ एक ही जगह तीन उपाय बता दिए हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like, comment, share and subscribe my channel. Thank you for watching. और अपने दोस्तों के साथ अवश्य शेयर करें और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.